Hello students, I am Dr. Shilpi Jaiswal, Department of Political Science, UP College. आज हम लोग बात करेंगे माइकल ओक्षॉट की, कि माइकल ओक्षॉट ने रायनितिक दर्शन के छेतर में अपना क्या योगदान दिया? तो सबसे पहले हम ये देखेंगे कि माइकल ओक्षॉट के समय, जो समकालिंग रायनितिक दर्शन था, उसकी प्रिष्ट भूमी क्या थी? तो हम ये देखते हैं कि बीस्वी शतावती के अंतरगत, जो स्कूल अफ थॉट्स थे, यानि कि विचार सम्प्रदाय, उनमें प्रतच्चवादियों, नव प्रतच्चवादियों और अन्य लोगों ने ये कहा, कि रायनितिक सिधांत अब मुझत्य घोशित हो गया है, और कुल मिलाकर अब इस विचार को इस समय ये बल मिला, कि अब रायनितिक सिधांत के छेतर में अब कोई भी नई गुंजाईश नहीं है, यानि कि इस समय जो भी रायनितिक दर्शन को चिंटन ये प्रस्तूत किया गया, उस पर कोई भी विशेश थ्यान नहीं दिया गया, फिर इसी समय उधारवादी सिधां समकालिन माक्सवादी सिधां से जुड़े हुई जो विचारक थे और इनसे अलावा भी कुछ अनेक रायनितिक दर्शन को उभर कर सामने आएं, जिनोंने स्वतंच्रता, क्रांती, सत्ता, नित्रित्व, प्रतिनिधित्व, वैद्धिता, प्रगती, इत्यादी पर अपना एक मोलिक विचार प्रस्तूत किया, और इनका ये मानना था कि मानवता के समस्याओं के प्रती एक नए ढंक से हमें उसका समस्या का सामधान ढूनना चाहिए इन विचारकों में प्रमुक्त हन्ना आरेंट, लियोस रॉस, एरिक वोयगलीन, माइकल ओक्षॉड इत्यादी थे इन सभी ने रानितिक दर्शन का एक नवीन विचलेशन प्रस्तूत किया अगर हम बात करें माइकल ओक्षॉड की तो ये ब्रिटिस फिलोसफर थे इनका जन्म 11 दिसंबर 1901 में ब्रिटेन में हुआ था इन्होंने Cambridge University से अपनी सिक्षा प्राप्त की और इसके साथी ये London School of Economics and Political Science में 1952 में प्रोफेसर बने जहां पर इन्होंने हेराल्ड लास्की की कुर्षती समभाली फिर इसकी बाद ये 1969 में वहां से रिटायर हो गया ये बहुत अधिक प्रभावित थे प्लेटो, अरस्तू, हॉप्स, कांट, इत्यादी से इन्होंने बुद्धी तर्क, बुद्धिवाद और अनुभावाद पर कि इन्होंने आलोजना की और रोडिवाद को एक नए तरीके से प्रस्तुत किया यानि हम यहाँ पर यह कह सकते हैं कि जो माइकल ओप्शॉर्ट थे वे तत्कालिन रोडी दार्शनिक चिंतकों में से प्रमुक विचारत थे और इन्होंने तत्कालिन ब्रिटिस चिंतन परंपरा को एक नया आयाम दिया इसी कारण इसे नाव रोडी वादी आंदोलन का प्रवक्ता भी माना जाता है इनकी कुछ पुस्तके यह हैं रैशनलिजम इन पॉलिटिक्स एंड अदर्ज एसे यह सबसे इंपॉर्टेंट है इसके साथी साथ एक्स्पियेंस एंड इस मोड इंट्रोडक्शन टू थौमस हॉफ्स लेवियाथन पॉलिटिकल एजूकेशन ओन हुमन कंड़क्ट इसके साथी इन पुस्तकों का प्रकाशन वर्श भी इसके साथी दिया हुआ है ओन हुमन कंड़क्ट इस पुस्तक में नों ने ये कहा कि जो मानवी स्वतंत्रता है वो सबसे अधिक महत्पूर है और इसके साथी साथ इनोंने मानवी वहवार को दो भागों में विभाजित किया या दो भागों में इसको वर्गी कृत किया पहला ये कहते हैं कि पहला जो मानवी वहवार उसे हम यंत्री या विवेकी वहवार कहते हैं और दूसरा है हमारा नेतिक वहवार तो सबसे पहले हम ये समझने का प्रयास करते हैं कि ये यंत्री या रैशनल बिहेवियर क्या होता है और ये किन-किन जगों पर लोग करते हैं, इस वहवार का प्रयोग करते हैं तो हम कहा सकते हैं कि ये जो यंत्री या विवे की वहवार है ये वहाँ पर होता है जहां किसी गोल को अचीव करने के लिए इस तरीके के वहवार किये जाते हैं किसी गोल को, किसी उद्देश को प्राप्त करने के लिए, जैसे एक्जामपल में यहाँ हॉस्पिटल है, कॉलेज है, मैनेजमेंट है, ओफिस है, आर्मी स्कूल, एक्सेक्टरा, यहाँ पर जो एक एक जगह है, यहाँ पर अब इस मालीजे जैसे हॉस्पिटल है, तो पदसोपान होता है, और या कॉलेज हो, या ओफिस हो, या स्कूल हो, यहाँ पर इससे जुड़े जितने भी लोग होते हैं, इनका अपना-पना अलग-अलग वैवार नहीं होता है, बस एक यंत्री की तरह वैवार होता है, एक हम हॉस्पिटल से जुड़े हैं, या हम कॉल कि हम जब परिवार से जुड़े होते हैं, वो वहवार हमारा जो हमारा परिवार के प्रती होता है, वो वहवार जो हमारा मित्रों के प्रती होता है, वो वहवार जो हमारा अपने मित्रों, अपने रिलेटिव, अपने संबंधियों के साथ होता है, तो यहाँ पर आप देख करते हैं कि इनसे एक दूसरे को कोई फैदा होगा वो नैतिकता भरा वैवार है यहां पर एक दूसरे का कोई फैदा नहीं उठाता है या एक दूसरे के प्रती कोई भी किसी भी तरीकी का मतलब किसी भी गोल को अचीव करने के लिए एक दूसरे से वह वैवार नहीं करते हैं जो कि हम rational behavior या यांत्रिक या विवेकी वहवार में हम देख रहे हैं तो उसी तरीके से यहाँ पर माईकल ओक्षॉट ये कहते हैं जिस तरीके से मानवी वहवार होता है उसी क्याधार पर हम human association या मानवी संग को भी देख सकते हैं मानवी संग दो प्रकार के होते हैं पहला है आपका enterprise association या उद्यमी ओबलिक प्रयोजनार्थ मानव संग और दूसरा है moral association यानि की नैतिक साचर्य अथ्वा नैतिक मानव संग तो पहला क्या है? पहले में आप किस तरीके का association को रख सकते हैं? इसके पहले वाले slide से समझी hospital, college, management, office, army, school यानि की ये कैसा association होगा? कैसी संस्था होगी? तुम लोग बात पिरते की उद्यमी या प्रयोजनार्थ मानव संग की ये एक सचिक संस्था होगी यहाँ पर जितने भी लोग जुड़े हुए होगे उनके एक समान उत्यश्य होगी जबकि जो नैतिकता पर आधारित जो मानव संग है वो आपस में सरमान स्विकृती पर एक साथ रहते हैं और अपने समान स्विकृती पर एक साथ रहते हैं और जबकि जो उद्यमी और प्रयोजनार्थ जो संग है वो नैतिक साचर से बिलकुल अलग है ये सरमान स्विकृती पर एक साथ रहते तो हैं यहां पर यह लिखा हुआ है जैसे एक स्वैक्षित संग है अगर इसकी सदस्य चाहें तो अपनी सदस्यता का त्याग कर सकते हैं अलग हो सकते हैं जबकि moral association या नैतिक साचर में ये चीज नहीं होता है और यहां पर लोग जो होते हैं वो प्रतिक व्यक्ति का उदेश अलग-अलग हो सकता है तो यानि कि यानि कि यहां पर आपका ये सारे हो गये एक्जामपल और दूसरे में आपका यानि नैतिक साचर नैतिक मानो संग में ये आपके सारे एक्जामपल उसमें आ जाएंगे यानि आप देख सकते हैं कि जैसा मानों वहवार होगा उसी तरीके से मानवी संग भी होगा अब हम बात करेंगे कि Lex या Respublica ये क्या होता है यहाँ पर Michael Okshaut ये कहते हैं कि ये जो Respublica या Lex है ये नागरी संग को बनाने वाले नियम होते हैं ये नियम जो होते हैं ये समिन्हान की शक्तियों, दायत्वों, प्रक्रियाओं की रीतियों इत्यादी को तय करते हैं जिने ओक्षोट Lex का नाम देता है ये जो Lex है या Respublica है ये नागरीकों के अधिकारों और दायत्वों का विवेचन करते हैं ये इस तरीके से ये आपके मानवी वहवार हैं और ये आपके नियम हैं माइकल ओक्षोट ये कहता है कि इस प्रकार के Lex को मानना प्रतेक नागरीकों का दायत्वों होता है क्योंकि ओक्षोट ने Lex को सबसे अधिक महत्वों दिया है क्योंकि यही जो Lex है वो नागरीक संग का आधार तयार करता है ताकि जो नागरिक हैं वो आपस में एक दूसरे का सहयोग करें और यहाँ पर ओक्षोड ये भी कहता है कि नागरिकों द्वारा इसकी मंजूरिया अनुमूधन की जरुत नहीं है क्योंकि वे सभी इमाल लेते हैं, सभी नागरिक के माल लेते हैं कि लेक्स सही ही होंगे और अच्छे ही होंगे तो ये नियम जो है वो आंतरिक रूप से प्रति बंधात्मक होते हैं और उसे किसी बाहरी सहायता की जरुत नहीं होती है जबकि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जो उद्द्यमी या प्रजनार्त मानव संग होता है जो एक स्वैक्षिक समू है वो जब आप जॉइन करते हैं कोई भी ऑफेस या होस्पिटल उसमें एक बाउंड होता है एक बाउंडेशन होता है कोई नियमा वली होती है जबकि नैतिक सहाचर में इस तरीके कि हम परिवार में रते हैं या समाज में रते हैं तरीके कि कोई बाउंडेशन तो होती नहीं है पस वह हमारे अंदर से वह चीजें आती हैं कि हम किस तरीके से हम इस तरीके जो मॉरल असोसियेशन है उसके हम नियमों का पालन सही तरीके से कर सके तो अब यहाँ पर एक और भी कोईशन उभर कर सामने आता है कि attack on rationalism यानि कि यह जो माइकल ओक्षॉट है वो बुद्धी बात पर ग्रहार करती हैं वो यह कहते हैं कि rationalism is causes root of many ill effect यानि कि यह जो बुद्धिता दर्शन सास्त्री होते हैं या जो दर्शन सास्त्री आरानितिक दर्शनिक होते हैं वे हमें एक कल्पना की दुनिया में ले जाते हैं जैसे बात करें प्लेटो की वो प्लेटो को भी क्रिटिसाइज करते हैं और उनकी तरह और भी दर्शनिकों को क्रिटिसाइज करते हैं कि एक हमें सपनों की महल में ले जाते हैं सपनों की दुनिया में ले जाते हैं कि इस तरीके से होगा मैंने अपने दर्शनिक चिंतन की इस तरीके से आधार शिला रखी है पर वो क्या सही होती है हमें वास्तविक् कारण इन्होंने एक विशेश प्रकार के यानि जो मारा दूसरा पॉइंट है कि इन्होंने दूसरे एक विशेश प्रकार के बोधिक्ता पर बल दिया है उनका ये कहना है कि हमें अपनी राजनितिक विवेक पर ध्यान देना चाहिए और अपने सांस्कृतिक अपने राजी की संस्कृति पर ध्यान देना चाहिए इसके साती साथ वो यहां पर यह बात करते हैं कि वो इतिहास इतिहास परक राजनिती का समर्थन करते हैं और वह परंपरा का समर्थन करते हैं और इसके साती साथ वह रूड़ी वाद के समर्थक हैं इसका क्या मतलब हुआ वहाँ पर यह कहते हैं कि मान लेजे कि भारत की राजनितिक ववस्था में कोई भी मान लेते हैं कि कोई effect है या कोई दूश है तो क्या हमें क्या किसी दूसरे देश की या अमेरिका की राजनितिक ववस्था को जियों कत्यों अपना लेना चाहिए नहीं यहाँ पर वो बात करते हैं कि हमारी इतिहास की क्या राजनीती रही है उसको ध्यान में रखते हुए उस परंपरा को ध्यान में रखते हुए अपनी रोडिवादिताओं रिती रिवाजों का समर्थन करते हुए हमें अपनी राजनीती में ही कुछ चेंजिस करने होंग हमें किवल rationalism की नाम पे या बौधिक्तावाद की नाम पे हमें कुछ भी चीजों को accept नहीं करना चाहिए इसी कारण वो यहाँ पर मरम्मत की राजनीती की बात करता है वो यहाँ पर कहता है कि मरम्मत की राजनीती का यह मतलब है मालीजे भारती राजनीती की ववस्ता में अगर कोई fault है तो हमें किसी दूसरे देश की राजनीती की ववस्ता को नहीं अपनाना चाहिए बलकि अपनी ही राजनीती की ववस्ता में कुछ सुधार करनी चाहिए कुछ मरम्मत करनी चाहिए और इसके साथी साथ हमें क्या करना चाहिए कि अपने देश की जो संस्कृती है जो विरासत है उसको आगे बढ़ाने का काम करना चाहिए न कि हम किसी दूसरे देश की राजनितिक ववस्ता को जियोंकतियों अपना लें क्योंकि यहां पर हमारे जो देश की जो विरासत होगी जो संस्कृती होगी वो कहीं पिछड जाएगी वो आगे के लोगों को पता ही नहीं चल पाएगी तो इसलिए हमें मरम्मत की राजनिति यानि अपनी राजनितिक ववस्ता में ही सुधार करने ना चाहिए किवल बहुत वाधी लोगों के बातों में आकर अपने राजनिति को पूरी तरीके से चेंज करना एक कहां की मतलब समझदारी है मरमच की राणिति से आपका परिप्राय समझी गए होंगे कि यानि हमारी राणितिक वेबस्ता में जो अगर कोई प्रॉप्लम है कोई डिपॉल्ट है तो हमें उसकी मरमच किरनी चाहिए उसमें सुधार करना चाहिए जब कि विवेक वादियों का यह कहना था यानि बौतिक्त्या वादियों का यह कहना था कि जो राणितिक वेबस्ता है इन वर्गों के पास साचन संचालन से संबंदित राणितिक सिक्षा का भाव है और साचन संचालन एक तकनीकी सिक्षा है और इसे हम पुस्तकों से सीखा जा सकता है रटा जा सकता है और दो राया जा सकता है तो माइकल आक्षाड जो है वो यहां पर रोडिवाद को और परंपारव रितितरवाज की समर्थक की रूप में इन्होंने ये कहा कि हम जो सासन संचालन है उसे हम सेधानति के वैवारिक रूप से हम नहीं अपना सकते हैं क्योंकि टेक्निलोजी को नियमबद किया जा सकता है यानि तक्निकी को नियमबद किया जा सकता है सीखा जा सकता है रटा जा सकता है याद भी किया जा सकता है कि जैसे कैसे कोई मशीन बनती है उसके बाद उस मशीन का प्रयोग कैसे करना ये सारी चीज़े हम सीख तो सकते हैं लेकिन ये सेम टेक्निक हम पुलिटिकल सोसाइटी या राणितिक वेवस्था में अपलाई नहीं कर सकते हैं क्यों? क्योंकि राणितिक वेवस्था की एक अपनी प्रकृती होती है और यहां ये एक वहवारिक ज्यान है इसे नियमबद्ध नहीं किया जा सकता इसे केवल प्रयोक से और अभ्यास की द्वारा ही अरजित किया जा सकता है तो यहां पर आक्षोड जो है वो रोडिवात के संदर्व में यही कहते हैं विवेक वादियों के विचारधारा का खंडन करते हैं और कहते हैं कि वहवारिक ज्यान इस बात का खंडन करते हैं कि विवेक वादियों ने ये कहा था कि तक्निकी ज्यान ही एक मातर ज्यान है और वहवारिक ज्यान कुछ नहीं होता ये बौधिक्तावादियों की इस बात का इस विचार का खंडन आक्षोट में किया और उन्होंने ये कहा नहीं इन दोनों ही स्वरूपों में हमें कोडिनेशन बनाए रखना होगा और वैवारिक पक्ष को हमें ज्यादा बल देना होगा इसके बाद आक्षोट विवेक्वादियों या बौधिक्तावादियों को इस बात पर भी आलोजना करते हैं कि विवेक्वादी इतिहास को और भूत कालिन जिंदन की परंपरा को महत्व नहीं देते हैं वो केवल रारिती में विज्ञानवाद की बात करते हैं विज्ञानवाद के अभाव में ये परंपरा और रिती रिवाजों को की पूरी तरीके से आलूजना करते हैं इसी पॉइंट को लेकर आप्षोट विवेकवाद या बहुदिक्तावाद का खंटन करते हैं और राजिती में रूडिवादिता का समर्तन करते हैं उनका ये मानना था कि रूडिवादि विचारधारा के अंतरगत हमें राजितिक परंपराओं, रिती रिवाजों को कभी भी त्यागना नहीं चाहिए बल्कि राजिती में अगर यदि कोई कमी है तो सुधार करना चाहिए राजिती का कार राष्ट के विरासत में प्राप्त संस्कृति की ववस्था को बनाय रखना और उसे पूर्ण करना है यानि इस प्रकार से ये किसी भी परिवर्तनों को विरोध नहीं करता है बल्कि उसका ये कहना है कि हमें धीमे परिवर्तन पर भल देना होगा और इसके साथी साथ वो ये कहता है कि जो रानितिक परंपराओं और अविंता की समन्मे पे बल देता है और ये कहता है कि रानितिक समस्याओं का निराकरण वैज्ञानिक अधार पे नहीं होना चाहिए क्योंकि जो political science है वो पुरी तरीकी से science नहीं है वो एक art भी है वो एक color भी है इसलिए हमें रानितिक समस्याओं का निराकरण रानितिक अधार पे करना चाहिए क्योंकि प्रतेक रानितिक वैवस्था की अपनी एकलक शैली और परिवेश होती है तो यानि यहां पर वो यह कहते हैं कि रोडिवाद यानि हमें अपनी राष्ट की परंपराओं के प्रती रोडिवाद होना चाहिए रोडिवादिता अपनानी चाहिए अपने देश की रानितिक वैवस्था को कहीं से भी परिवर्तन नहीं करना है हाँ हम उसमें सुधार कर सकते हैं परंपरा और नविंता की समन में बल की बात करते हैं उक्षोड लेकिन किसी दूसरे देश की अपनाना या पूरी तरीके से परिवर्थित कर देना रातो रात वो सही नहीं होगा क्योंकि रानितिक वेवस्ता प्रते एक देश का अलग- कि कोई भी पक्ष होगा दूसरे को वह प्रभावित करेगा ही तो हमें रानितिक वेवस्ता का रानितिक समस्याओं का सुधार हमें एक दूसरी तरीके से करना चाहिए ना कि वैज्ञानिक अधार पर आपको माइकल ओक्षोड समझ में आया होगा